जय हिंद साथियों, आप देख रहे हैं Exam Tak Warriors Baijnathsir के साथ। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Ssc Cgl. जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे कैंडिडेट्स का कमेंट आ रहा था, सर Ssccgl 2020 का नोटिफिकेशन कब तक आ सकता है, कब तक हो सकता है जारी। तो देखते हैं इस वीडियो में Ssc Cgl के बारे में। Ssc Cgl 2020 के 9000 पदों के लिए आवेदन 21 से, आवेदन कब से स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों? 21 दिसंबर से इसका आवेदन हो जाएगा स्टार्ट। कोई भी दिक्कत की बात नहीं होने वाली है। कर्मचारी, यहाँ पे देख लीजिए पूरा न्यूज। कर्मचारी चयन आयोग एसएससी की ओर से संयुक्त स्नातक परीक्षा सीजीएल प्रवेश परीक्षा सीजीएल परीक्षा 2020 के लिए आवेदन 21 दिसंबर से शुरू होगी। एसएससी की ओर से सीएचएसएल 2020 के आवेदन जो है ना वो 19 दिसंबर को पूरा होते ही सीजीएल के अलावा 9000 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। कार्यक्रम के अनुसार आवेदन की अंतिम तिथि 25 जनवरी 2021 होगी। साथियों, आप सभी को करना क्या, मैं आपको बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ, लास्ट डेट का किसी भी तरीके से वेट ना करें। आप सभी लोगों को करना क्या, पूरा जो है आपको जो भी है मार्कशीट है, जो भी है आधार कार्ड है, पैन कार्ड, इसको कलेक्ट करके फोटो कॉपी करा के रख लीजिए और यहाँ पे जो ही वैकेंसी है उसी पहले ही दिन से फॉर्म फिलअप करना शुरू कर दीजिए। केंद्र सरकार के ग्रुप बी और ग्रुप सी के पदों पर होनी है भर्ती। तो यहाँ पर असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए आवेदन अभ्यर्थी को शैक्षिक योग्यता स्नातक होनी चाहिए। मतलब अगर असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए आते हैं तो आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए। और स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड टू के लिए स्नातक की उपाधि के साथ साथ स्टैटिक का एक पेपर होना चाहिए, ठीक है ना। और जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर के पद के लिए स्नातक की उपाधि के साथ बारहवीं गणित में साठ फीसदी अंक होने चाहिए। स्नातक में स्टैटिक्स एक विषय होना चाहिए। ये चीज़ है, मतलब असिस्टेंट ऑफ ऑडिट ऑफिसर, अगर आप मतलब यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम है, लेकिन असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए आवेदन अभ्यर्थी को शैक्षिक अभ्यर्थी जो योग्यता होनी चाहिए वो स्नातक अर्थात ग्रेजुएशन होनी चाहिए। तो स्नातक की उपाधि के साथ C A, M B A, cost account, M com, master in statistics की डिग्री होनी चाहिए। तो यहाँ पे पहले ही इन्होंने दे रखा है पूरा चीज़, बाकी आपको किस पोस्ट के लिए भरना आप जो है देख लीजिएगा और उसके बाद ही फॉर्म को फिलअप कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। सभी साथियों को।